अलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बलाड और बस्टा क्रक्स यह मूवी एक्स्प्लेन करने वाला हूँ यह मूवी एक वेस्टन है जब यह आप वेस्टन सुनते हो तो आपको लगता है कि कावबोईज गंशुटिंग इस तरह के मूवी होंगी पर इस मूवी में अलग-अलग स्टोरीज हमें इस मूवी में दिखाई गई है यह जनरल मूवी एक डेथ के बारे में है अलग-अलग किस से डेथ के हमें सुनाए गए है और इससे हमें डेथ के गहराई समझाने की कोशिश इस मूवी के क्रेटर करते है इस मूवी के IMD rating 7.1 है और बड़ी अच्छी मूव इस मूवी के फर्स स्टोरी लाइन आती है इस स्टोरी में बस्टर्स क्रग यह एक मैंन क्यारेक्टर है घोड़े पर गीत गाता हुआ चलता हुआ दिखता है यह गीत गाते-गाती मौंटरस में जा रहा होता है फिर हमसे बात करता है कि मेरा नाम तुमने सुनाओगा उस प पुराने समय में अगर पूलिस को किसी को पकड़ना होता है तो बाउंटी वो रख देते थे जिस आदमी वर बाउंटी रखी होती है तो जिन्दा या मुर्दा किसी भी तरीके से उसे अगर कोई लेकर आए तो उसे वो इनाम दे दिया जाता है तो यह बाउंटी बस्टर् पर अच्छे से गुजर जाता है फिर वह मैं कहता है कि यही कही एक रेस्टोरेंट है जहां जाकर में पत्तो की गेम खेल सकता हूं रोज रेस्टोरेंट में जाता है यह रेस्टोरेंट जैसा हमें एक्सपेक्टेड है वैसा नहीं होता है एक छोटा सा एक ही घर होता है कि मैं भी क्रिमिनल्य हुह , मैं भी आ Anyone सुप बोलता है वह 시 के साथ विट पी पोलता है वह सा व्हुँ जय से जज नहीं कर सकते हो Aster Krug के कपड़ा वेगरा सब अच्छे होते हैं तो इस वज़े से वो लोग उसके साथ विसकी वेगरा नहीं पिना चाहते हैं वो कनेक्ट नहीं हो पाएंगे तो इसलिए अब वो उसके साथ विसकी नहीं भी रहे Aster Krug फिर भी उन्हें इंसिस्ट करता है वो बहुत ही pursuing होता है पर फिर भी वो मानने रहे होते है उनका जो boss होता है वो खड़ा हो जाता है वो अपनी gun पर राद रखता है जैसे हमें western film से पता है कि हमेशा दो लोग खड़े हो जाते है और उनमें fight होती है जो आदमी first gun निकाल कर दूसरे आदमी को मार देगा वो फिर वो वहाँ से निकलता है और एक टाउन में आता है उसके लिए ये टाउन न्यू होता है वहाँ फिर वो एक बार को देखता है जब वह आजाता है बहुत सारे लोग होते हैं वहा जाने के बाद दोर पर उसे रोक लिया चातए है। वहाँ का गार्ड उसे कहता है कि हम यहाँ गंस वेकरा कुछ भी आलाउड नहीं करते हैं बस्टर के पास बहुत सारी गंस होती है वो सब उसे निकाल कर दे देता है उसे कार्ड का ग्रेम प्ले करना है तो कुछ लोग यह गेम खेलरी रहे होते हैं इस टेवल पर चार लोग होते हैं जो गेम खेल रहे हैं तो इसमें से एक आदमी अपने कार्ड देखता है और इस गेम से आउट हो जाता है बस्टर को को यह देखकर अच्छा लगता है कि बहुत ही अच्छे टाइम पर यह निकल गया है तो इस गेम पर वो आकर बेट जाता है वो उनसे पर्मिशन लेता है तो वो बोलते हैं कि जो हैंड वो आदमी छोड़कर चला गया है वो अगर खेलने के तुम रेडी हो तो तुम खेल सकते हो बस्टर जब यह कार्ज देखता है तो इससे वो पीच हट जाता है उसे यह हैंड नहीं खेलना होता है इन सब लोगों में एक आदमी होता है वो बोलता है कि अब तुमने कार्ज देख ली है तुमें यह खेलना ही पड़ेगा बस्टर बोलता है कि तुम मुझे जबरदस्त नहीं कर सकते, बस्टर क्रक फिर अपने आपको इंटर्डूस कराता है वो आदमी उसे जानता है और फिर गन निकाल लेता है बस्टर कहता है कि इस डोर में तुम्हें गन लाना अलावड नहीं है तुमने इस प्लेस को डिस्रिस्पेक पूर किया है यहाँ प्लेस के जो रूल से उसे तुने वाइलेट किया है बस्टर उसे अपनी गन रखने के लिए बोलता है पर वो आदमी कहता है कि अगर मैंने गन नहीं रखी तो क्या करोगे उस आदमी ने बस्टर बागन तानी हुई होती है बस्टर फिल्स जी स्टेबल वो पेटा होता है उस पर वो लाठ मारता है उस टेबल के एक प्लैन निकल जाती है और उस आदमी के हाथ पर वो पढ़ जाती है इसे वो आदमी अपने आपको ही शूट कर देता है और वो मोर चुका है इसके बाद Buster Krug उसके बारे में गाना लिखता है सब लोग भी चियर करने लग जाते है थोड़ी देर बाद जो आदमी मरा है उसका ब्रदर वहाता है उसका ब्रदर उसे कहता है कि तुमने धोके से उसे मार दिया है पर Buster Krug उसे जो situation हुई है यह सब उसे समझाता है अब जो आदमी मर चुका है उसका ब्रदर उसे आमने सामने एक competition के लिए invite करता है यह वही गान की competition होती है और फिर हमें दिखता है कि यह दोनों ready हो जाते है Buster जो होता है उसका बहुत यह अच्छा निशाना होता है जब उसे मार देता है तब घोड़े पर और एक आदमी आता है यह जो आदमी होता है यह bounty hunter होता है यानि कि Buster को यह मारने के लिए वो यहाँ आया हुआ होता है फिर यह दोनों फिर से competition के लिए ready हो जाते है Buster फिर हमें कहता है कि हमेशा मुझे ऐसे लोग मिलते रहते है जो यंग होते है और अपने आपको प्रूफ करना चाहते है जो आदमी उसे मारने के लिए आया हुआ होता है वो गन चलाता है Buster अपनी जब head दिखता है तो head के आरपार गोली चली गई होती है वो फिर हमसे कहता है कि मुझे पता चल जाना चाहिए था कि ये मुझे दोका देकर मुझे मार डालेगा जब वो मर जाता है तब हमें उसकी soul दिखाई गई है वो गाते गाते heaven तक पहुच जाता है अब हम आजाते है second story पर second story में एक young man हमें bank की तरब देखता हो दिखता है वो bank में जाता है और उसको वो लूटना चाहता है वहाँ जाकर वहाँ का जो banker होता है उससे वो बात करता है वो बोलता है ये बहुत ही अच्छी bank है वो banker कहता है कि ये पूरी three county में एक बड़ी सी bank है जाओ मैंने पहले shot में देखा था तो इतनी बड़ी भी ये bank नहीं होती वो एक की आदमी वहाँ होता है जो इस bank को protect कर रहा होता है फिर ये young man उसे पुछता है कि कभी तुम rob हुए हो फिर वो कहता है कि एक दो बार लोगों ने कोशिश की थी पर वो इतना successful कभी भी हो नहीं पाए फिर ये young man एक अपनी gun निकालता है और उसे पूरे पैसे देने के लिए बोलता है ये banker फिर नीचे जुकता है नीचे वो shot gun से उसे shoot करने के कोशिश करता है young man बच जाता है फिर counter के दुसरे side में young man आ जाता है तब वो देखता है तो वहाँ तीन shot gun होती है वो मर सकता था पर वो old man वहाँ से भाग चुका होता है फिर ये young man भागने लगता है पैसे लेकर वो अपने घोड़े तक जाता है तब ही जो banker था वो उसे shoot करने लग जाता है ये जो banker होता है बहुत ही शातिर होता है इसने अपने आसपास जो pot होते है उसे shield बनाई होती है वो इस young आदमी के पास भागता है और अपनी gun से इसे बेहुश कर देता है नेक सिन में हम दिखता है कि जो young man है वो directly police के पास है पुलिस उसे sentence सुना रही होती है और उसे अब वो मारने वाले होते है उसके गली में फासी का फंदा होता है ये sentence उसे सुना देते है और फिर वो उससे बुचते है कि तुम अपनी सभाई में क्या बोलना चाहते हो या नहीं फिर वो young man बोलता है कि जो banker था उसने fair fight ने लड़ी फिर वो उसे मारने वाले होते है तभी वहाँ आदिवा से आ जाते है ये सब जो police होती है इन सब को मार देते है उसमें से एक आदिवार्श सिलीटर इस young man को देखता है और फिर वहाँ से हस कर चला जाता है इसके गले में फासी का बंदा होता है तो बहुत देर तक यही अटका रहता है वहाँ cattle farming करने वाला एक आदमी आता है वो से उस फंदे से चुड़वाता है फिर वो दोनों बात करने लग जाते है वो कहता है कि ये जो farming में करता हूँ इसके लिए मुझे कुछ लोग लगते हैं मैंने दो लोग को हायर किया था पर season कतम हो गया तो वो भी चले गए मुझे भी किसी आदमी की जरूरत है तो मैं तुमपर trust कर सकता हूँ इसलिए मैं तुम्हें हायर कर सकता हूँ यह जब वो बात कर रहे होते है तभी बहुत सारी पुलिस वहाँ आ रही होती है यह देखकर वो कैटल फार्मिंग करने वाला वहाँ से भाग जाता है और यह यंग मैन फिर से पकड़ा जाता है इसे फासी के फंदे पर चड़ा जाता है वो दोनों एक दुसरे से हसते है और तभी इसको फासी की सजा हो जाती है और यह मर जाता है यह स्टोरी यही खत्म हो जाती है अब थर्ट स्टोरी इस मुवम में स्टार्ट होती है यह जो थर स्टोरी है इसमें एक old man हमें गाड़ी चला तो दिखता है यह horse की गाड़ी होती है और इसमें वो एक गाव में आता है इस गाव में आकर वो posters लगाता है कि वहाँ एक वो show करने वाला है कटि बुदलिया का जैसे show होता है विस तरह से भी उसका stage होता है और उसके गाड़ी में ही यह stage बन जाता है बहुत सारे लोग यहाँ इकटा हो जाते है जब परदी गिरते है तो यहाँ एक आदमी होता है इस आदमी के हाथ पेर कुछ भी नहीं होते है यह फिर उन्हें अलग अलग story सुनाना start कर देता है जो old man था अब वो पैसे इकटा कर रहा है और बहुत सारे पैसे उसे मिल जाते है जब रात होती है तो उस आदमी को वो खाना खिलाता है जिसके हाथ पर नहीं है तो इसकी बहुत ही केर विगरा वो सब लेता है अलग अलग जगा हो जाते है और यह शो करते रहते हैं यह old man हमेशा उसके care रखता है अलग अलग वो जगा जाते है और फिर winter आ जाता है winter में वैसे भी लोगों को खाने के लिए बहुत सारी चीज़े नहीं होते तो अब उनके पास उतने पैसे नहीं आ रहे होते बहुत ही कम लोग इसमें सब्स होते हैं तो ज्यादा कुछ पैसे मिल नहीं सकते हैं यह शो जब खतम हो जाता है तब यह old man गाव में जाता है इस show में हैं होती है अलग-अलग नंबर स्वाहा लगा हो होते हैं यह हैं कि इस नंबर को हिट करेगी इस पर यह बैटिंग चल रहे होती हैं बहुत सारे इस पर interested होते हैं और बहुत सारे कमाई इसमें हो रही होती है यह जब वो देखता है तो इस old man को भी idea आता है कि वो भी यह कर सकता है सब पैसे लगा कर वो अब यह hen buy कर लेता है फिर next scene में दिखाए गया है कि यह hen और handicapped लड़का यह दोनों गाड़ी में बेठे हुए है यह गाड़ी फिर रुख जाती है यह गाड़ी जहां रुखे होती है वहाँ एक बड़ी खाई होती है ओल्ड मैन वहाँ जाता है एक बड़ा सा पट्ठर उटाता है उसे वो नीचे डाल कर देखता है यह चोड़ी सनधी होती है और एक खाई भी बढ़ी होती है इसके पीज़ेले हमें बहुत ही अच्छी एक कंट्री स्वाइड दिखाई गई है एक रिवर होती है उसके पास एक ओल्ड मैन आ जाता है यह जो ओल्ड मैन होता है यह डॉंकि के साथ जर्नी कर रहा होता है वह जब इस रिवर के पास आता है तो एक शवल निकलता है वहां की जो मि रखता नहीं इस सोनों को भी वह बहा देता है अब वो अलग अलग जगा इस शवल से मिट्टी निकालता है और यह process हमेशा दोहरा दरता है वो count करता है कि कितने सोने के particles उसे मिले हैं वो उसे अभी भी अपने जेब में नहीं रख रहा होता है, अलग-अलग जगा वो खुदता है और हर जगा मार्क करकर रखता है, जब रात होती है तो वो अराम करने लग जाता है, नेक्स दिन फिर से जो उसने किया था, वो ही करने लग जाता है, जब उसे भुग लगती है तो वो एक जाड़ पर चड़ जाता है, व Mr. Pocket जो होता है यह आदमी नहीं है हमें लगता है कि यह पागर आदमी है पर नेक्स दे फिर से वो खोदने लग जाता है तब उसे एक बड़ा सा टुकड़ा सोने का मिलता है और भी वो खोदता है तो उसे बड़ा सा रॉक मिलता है और बहुत सारा स्वना उसे वहाँ मिल रहा होता है उसे लगता है कि यहाँ कोई तो है उसे कुछ मुवमेंट सुना ही देती है और फिर वो जब पीछे देखता है तो वहाँ एक कवबोय होता है उसे वो शूट कर देता है वही बड़ा हुआ होता है तो वो cowboy उसे देखने के लिए नीचे जाता है ये जो old man है या भी भी नहीं मरा है तो इसलिए अब इस दोनों में fight हो जाती है ये जो cowboy होता है उसको ये old man आदमी मार देता है जब वो इस गड़े से उपर आता है दब देखता है तो जो bullet थी उसके आरपार निकल चुकी है वो अपने आपका खैल रखता है ज़रा आराम करता है और बहुत ही अच्छा अब वो हो जाता है फिर में दिखता है कि उस गड़े से बहुत सारा सोना वो निकलता है जिस आदमी को उसने मारा था उस आदमी को इस गड़े में गार देता है फिर वो बोलता है यह फिर से तुम्हें लेने के लिए आऊंगा यानि कि और भी सोना वहा है वो सोना वो लेने के लिए फिर से आएगा इसके बाद हमें दिखता है कि वो जहां से आया था वहां लोट जाता है यही यह story भी खत्म हो जाती है अब हम चलते हैं 5th story के पास story स्टार्ट होती है और हम बहुत सारे लोग एक dinner table पर दिखते हैं यह एक model की तरह जगा होती है जहां सब लोग रह सकते हैं यह सब stranger होते हैं फिर हमें introduce होती है इस story की main character इसका नाम Alice होता है Alice से एक आदमी बात करता है कि तुम्हारे next plan का है फिर हो उससे कहती है कि मैं और मेरा brother Oregon जाने वाले है वाव उसका brother जो होता है उसका एक friend होता है उसके साथ वो business start करने वाला होता है यहां में पता चलता है इसके brother का जो friend है उसकी और Alice की इन दोनों की शादी होने वाली है यह uncertain होता है यानि कि अब तक इसका brother का जो friend है वो Alice से नहीं मिला है next in में हम दिखता है यह बहुत सारे horses वेगरा cattle के साथ Alice और उसका brother अब Oregon के लिए निकल चुके है यह जो सब लोग होते है यह जुण में चलते है यानि कि कोई भी आकेला ना चल सके और वो safe भी रहे इसलिए वो यह सब कर रहे होते है फिर Alice उसके brother को बोलती है कि जो लोग है वो ज़रा complain कर रहे है उनके साथ एक dog होता है जो हमेशा बाग करता रहता है इससे सब लोग को disturb हो रहा होता है तो इसलिए Alice उसके brother को बोलती है कि सब लोग इसकी complain कर रहे है वो कहता है कि यह मेरी property है यह कोई भी problem करे पर इसका कुछ भी नहीं कर सकता फिर जब रात होती है तब Alice का brother हमें खासता हो दिखता है Alice उसके लिए परेशान होती है जब next दिन आता है तब उसका brother मर चुका होता है यह जब सब लोग चल रहे होते है उसका leader जो होता है वहाँ वो आता है उसे वो sorry वगरा कहता है इस leader के साथ और एक उसका sidekick type होता है उसका नाम होता है Billy बिली उसे लिए sorry कहता है फिर उससे पूछता है कि तुम अब क्या करने वाली हो आगे जाने वाली हो या पीछे जाने वाली हो वो कहते है कि मैं पीछे जाओंगी तो मेरे लिए कोई भी वाहा नहीं है यानि कि वो अब अपनी life के लिए continue करने वाली होती है फिर वो उसे अपने ब्रदर को गार्णी के लिए help करता है उसके सब cattle सेगरा होते है तब उसका जो hired boy होता है वो उसे help करने वाला होता है जब रात होती है तब Alice इस बिली के पास एक problem लेकर आती है Alice बिली को कहती है कि यह जो boy है इसको मेरे ब्रदर ने 400 डॉलर्स वो उसे देगा ऐसा उसने उसे वादा किया था अब वो मुझसे पैसे मांग रहा है पर मेरे पास कुछ भी पैसे नहीं है उसका जो ब्रदर होता है उसके pocket में सब पैसे होते है और उन्होंने अभी अभी उसको ब्रदर को गार्ड दिया है और इसके बाद उन्होंने बहुत सारा travel किया है वो वापस भी नहीं जा सकते है और अगर वो वापस चले भी गए तो वहाँ कुछ sign वेगरा कुछ भी नहीं है जिससे वो उसके ब्रदर को ढूंड सकते है फिर ये बिली उसे कहता है कि मुझे जरा वक्त दो उस डॉक को दूर लेकर जाता है उसे shoot करनी कोशिश करता है पर वो डॉक वहाँ से भाग जाता है नेक्स रात फिर से एलिस बिली के पास आती है उसे कहती ही कि मेरा जो बॉय है उसे अभी के अभी पैसे चाहिए वो आगे नहीं जा रहा फिर बिली कहता है कि उसको जो पैसे promise करेगी है थे वो तो उसे चाहिएगी यह कुछ वो गलत नहीं कर रहा एलिस के पास अब problem होती है कि अगर वो boy उसे चोड़ कर चला गया तो उसके एक आडल स्वेकरा वो कैसे उसके साथ लेकर जाएगी तो बिली फिर offer करता है कि मैं तुम्हें help कर सकता हूँ मैं और मेरा partner आगे पीछे करकर तुम्हें Oregon तक पहुचा सकते हैं तो उसे कहता है कि मुझे दो दिन दो मैं इस पर ज़रा सोचता हूँ और कुछ solution में इस पर निकालूँगा फिर हमें दिखता है कि बिली और उसका partner जो होते है वो एक दुसरे से बात कर रहे होते है बिली उसे कहता है कि मैं सोच रहा हूँ कि मैं अभी settle हो जाओ वो Alice से शादी करने के लिए proposal देने वाला होता है उसका partner उसे कुछ भी नहीं बोलता वो इस पर agree भी नहीं करता और कुछ deny भी नहीं करता वो फिर Alice को आकर बोलता है मैं तुम्हें जो भी बता रहूँ यह बहुत ही respect से मुझे तुम्हें बता ना है वो फिर कहता है कि तुम्हारा जो बोह है उसे बहुत सारे पैसे तुम्हें देने है तो यह पैसे में दे सकता हो फिर वो उसे शादी के लिए proposal देता है वो उसे उतना response नहीं दे रही होती है फिर वो और भी कहता है वो कहता है कि मैरा जो partner है उसने शादी नहीं किया वो अभी तक हम लोगों के साथ फिरता रहता है वो अब old हुचुका है उसका खयाल रखने के लिए कोई भी नहीं है वो जमीन पर सोता है और हमारे साथ ही रहता है तो ऐसी life मुझे नहीं चाहिए अगर हम शादी कर लेंगे तो हमें बहुत सारी land भी मिल जाएगी हम दोनों farm कर सकते हैं settle हो सकते हैं इस पर फिर वो सोचने के लिए वक लेती है जब next दिन होता है तो Alice ने उसे अपना answer नहीं बताया होता तो फिर से वो उसे पास जाता है वो से कहता है कि अगर तुम्हें गलत लगा होगा तो वो sorry उसे कह रहा होता है फिर Alice उसे कहती है कि मैं तुम्हारा proposal accept करती हूँ वो से कहती ही कि मैं मेरे ब्रदर के साथ रहती थी पर मुझे कभी भी इतना safe नहीं लगा है जब भी मैं तुम्हारे साथ रहती हूँ तो मुझे बहुत ही safe लगता है फिर वो अपने partner को कहता है कि अब हम दोनों शादी कर लेने वाले है रात में ये दोनों बिली और Alice दोनों जब बात कर रहे होते है तो अपने ब्रदर के बारे में बिली को कहती है वो कहती है कि मेरे ब्रदर को हमेशा कुछ चीज़े certain ही लगती थी जो भी ये business वो अपने friend के साथ करने वाला था वो ज़रा बड़ा चड़ा कर बोल रहा था ये true होगा ऐसा भी उसे नहीं लग रहा था वो एक failure था उसे बता रही होती है वो फिर कहती है कि मैं कभी भी इतनी certain मैंने feel नहीं किया है फिर बिली भी कहता है कि जो uncertainty है वो बहुत ही अच्छी होती है ये हमें life में आगई लेकर जाती है इसमें कुछ भी गलत वेगरा कुछ नहीं है नेक्सिन में हम देखते है कि बिली का जो पार्टनर होता है वो देखता है कि Alice वो आ नहीं है Alice कई घोडे पर चली गई होती है तो घोडे के पेरी के निशान देखकर उस direction वो निकल जाता है बहुत दूर Alice उसके dog के पास होती है जो dog बच चुका था वो वहाँ उसके पीछे भागता भागता आ चुका है वो उसे देखकर बहुत ही खुश होती है बिली का partner फिर कुछ आदिवासी लोगों को देखता है वो Alice को उतरने के लिए बोलता है और एक peace sign उस आदिवासी को देता है पर वो आदिवासी उस पर अब हमला करने वाला होता है फिर वो उसे चुपने के लिए बोलता है वो उसे कहता है यहां बहुत सारे गड़े हैं जिसमें वो लोग गिर कर मर सकते हैं तो मैं इसका advantage लेने वाला हूँ मैं इन्हें बड़ी fight दे सकता हूँ फिर वो उसे गन देता है कि अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम्हें अपने आपको मार डालना है वो इसके लिए ready नहीं होती फिर वो उसे कहता है कि अगर उन लोगों ने तुम्हें पकड़ लिया तो तुम्हारे साथ वो बहुत ही बुरी-बुरी चीज़े करेगे इसे अच्छा तुम खुद से suicide कर लो फिर बिली का partner बहुत सारे लोगों से लड़ता है बहुत सारे लोगों मार भी देता है वो आदिवासी जब वापर जा रहे होते है वो आदिवासी वापर जाने लग जाते है इसमें से एक जिन्दा होता है और वो बिली के पास आता है बिली के partner को उसने मार दिया ऐसा Alice को लगता है Alice फिर अपने आप कोई गोली मार देती है बिली का partner जो हता है जिन्दा होता है वो सादिवासी गों मार देता है वो Alice को देखता है और उसे बहुत बुरा लगता है यह यह story भी खतम हो जाती है अब last story, six story पर हम चलते है इस story में horse की जो बग्गी होती है उसमें पाच लोग सफर कर रहे होते है इसमें से दो आदमी होते है वो partners होते है वो दोनों bounty hunters होते है पर यह जो बाकी तीन लोग है इनने पता नहीं है एक औरत होती है, एक french man होता है और एक जंगली आदमी उनके साथ होता है यह जब गाड़ी चल रही होती है तो उसमें वो गाना गाने लग जाते है इस गाने से वो जब जंगली आदमी होता है वो स्वाय होता है पर वो उट जाता है वो जब उटता है तो अपनी story सुनाने लग जाता है कैसे वो जंगलों में रहता था? उसके जो wife थी उसकी और उसकी भाषा दोनों अलग अलग थी फिर वो एक साथ रहते थे उनकी sex life भी वो discuss करता है पर बोलता है यहाँ एक lady है इसके सामने में discuss नहीं कर सकता उसमें से फिर आग आदमी पुच्छता है क्या तुम उससे प्यार करते थे? पर वो कहता है कि उसकी language और मेरी language अलग थी तो मुझे पता ही नहीं कि वो क्या करती थी पर जब मैं उसके facial expression देखता था तो मुझे पता जल जाता था जो सब लोग होते हैं कहीं भी वो रह रहे हो कोई भी उनकी भाषा हो पर भी वो same ही होते है उसमें वो lady होती है तो वो बोलती है कि लोग same नहीं होते लोग अलग अलग होते है वो बहुत ही uptight होती है वो बोलती है कि मेरा जो husband है वो एक university में पढ़ा था वो भी literaturevery काम करता है तो वो बताता है कि लोग same नहीं होते बहुत सारे लोगों में टाइप्स होते है वो अपने husband से मिलने जा रही है यह उन्हें बताती है जो फिर Frenchman होता है तो फिर वो उससे कहता है कि क्या तुम दोने एक दूसरे से पैर करते हो वो कहती है अफकोस हम दोनों से एक दूसरे से पैर करते है उन दोनों का डिवास हो चुका होता है और दो दिन से यल बाद वो उससे मिलने जा रही होती है वो Frenchman उससे कहता है कि वो तुम से पैर नहीं करता होगा हर आदमी की पैर की जो डिफिनेशन होती है वो अलग-अलग होती है वो यह सुनने के लिए रेडी नहीं होती है तो Frenchman कहता है कि तुम्हें ही बताया कि तुम्हारा हस्बन एक प्रोफेसर था वो एक बड़ा आज में था तो उसकी पैर की डिफिनेशन अलग है तुम उससे पैर करती थी तो इसी कमपेशन को वो एक वापस करने के लिए तुम से थोड़ा सा पैर जदा देता होगा अब तुम तीन साल बाद उसके मिलने जा रही हो तो यह सेम नहीं होगा वो फिर उसे पुछता है कि तीन साल तक तुम कहा रही फिर वो कहती है कि मेरी डॉटर और सनीन लॉट के साथ मेरे ही थी वो कहता है कि तुम उस पर बोज बन चुकी थी वो कहती ही कि मेरी बेटी ने मुझे कभी ऐसा नहीं का वो कहता है वो फ्रेंच मैन कहता है ऐसा नहीं कहते पर ऐसा ही होता है ये सब बाते बहुत ही real उसके लिए हो जाती है और उस लेड़ी को heart attack की तरह शास लेने में ज़रा तकलिफ आने लग जाती है ये देखकर वो सब लोग कहते हैं कि हमें गोड़ा रोक देना चाहिए पर जो हमें bounty hunter दिखाए गए वो बोलते हैं कि जो हमारा गोड़ा चलाने वाला है वो कहीं भी रुकने नहीं वाला इस औरत को फिर ज़रा साथ आने लग जाती है थोड़ी देर बाद normal में आ जाती है पर फ्रेंजमन उसे पूछता है कि ये गोड़े वाला क्यों नहीं रुक रहा फिर वो bounty hunter उनका professional से सुनाते हैं ये जो गोड़े वाला होता है उसको भी उन्होंने कैदी बनाया होता है उसको turning नहीं कर दे और पूरे life तक उनका वो साथी बन जाता है ये जो bounty hunter होता है ये बोलता है कि हम जो discussion कर रहे थे तो इसमें मुझे लगता है कि सिर्फ दो type के लोग होती है जिन्दा या मूर्दा यह bounty hunter ही है तो इसे के बारे में बोल रहा होता है bounty hunter उसे कहता है कि जब भी में उन लोगों को मारता हूँ तो मेरा बाचना उन्हें story सुनाता है वो अपने आपको तो उनके last column में वो एक presence बनाने के कोशिश करते on उनकी life क्या थी और उन लोगों ने उनकी life में क्या एक हासिल क्या है ये वो ढून रहे होते हैं एक divine power को वो ढूनते रहे जाते हैं फिर वो औरत उसे पुछती है कि क्या उन्हें वो मिलता है वो कहता है कि मुझे क्या पता मैं तो boundary हंडर हूँ तो इस movie का point इन stories में हमें जो पता गया है वो हमें यहाँ पता चलता है कि life एक distraction होती है हम हमेशा खुद अपने आपको distract करते रहते हैं और हमारा जो अखिर पल होता है उसमें भी हम कोच ना कुच तो एक sense बनाने की कोशिश करते हैं फिर वो एक model तक आ जाते हैं जब वो उतर दर रहे होते हैं फिर भी इनके बास कोच option नहीं होता तो यह door बन कर लेते हैं और hotel में चले जाते हैं मुवी की जो first stories थी वहां में जो death दिखाए गई थी वो insincere थी वो अस्ते अस्ते लोग मर जाते हैं और उस पर मजा उड़ाया किया था पर जैसे story progress होती है वैसे यह dark ब जबा दीजिए यानि कि अगर मैं नई movie upload करूँगा तो आपको इसकी notification आ जाए फिर से हम मिलेंगे next movie के साथ इसमें इसे एक जिन्दा होता है और वो बिली के पास आता है बिली के पार्टना को उसने मार दिया ऐसा Alice को लगता है Alice फिर अपने आपको इगोली मार देती है विली का बाटना जोता है जिन्दा आलता है, वो साधिवासी गौ मार देता है, वो एल इसको देखता है और उससे बहती पुरा लगता है यह स्टोरी भी खतम हो जाते हैं, अपला आप स्टोरी स्टोरी पर हो जाते हैं, इस स्टोरी में कोई स्टोरी में कोई स्टोरी होते हैं, इसमें तो आपने होते हैं, पो पाइपने होते हैं, तो तोलब बांगे होते हैं, तो तोलब बांगे होते हैं, तो तोलब बांगे होते वो जब उतना है तो अपनी स्टोई स्वाह गरता है कैसे वो जदलों ने कहता था उसी दॉइप की एक पाफुष की माश्या तो अज़र लगती है तो एक साथ एक है उते है इसले भी वो डिस्कस करता है वह हो साथ या एक मेरे है उसे साथे में डिस्कस करता है उसने से किर आजा में भुच्ता है उसने से किर एगा में भुच्ता है क्या तुम उस्के पार कर जोते है तो और हो कहता है तो एक उस प्लाम में जो मेरी आइन दो लगती मुझे पाता नहीं कि वो क्या करते हैं अर जग लुसके केशलेक्शन करता तो मुझे पादा बादा कुंसा है ि तुलो amd are you, Greedla and Rico ! को एाउस भास बाह्जरा हो ! फिसे ळाउस भणता है ! फिर को लेख नगरी ठीक हो ! फिर क्योंती तुलों कि मेना निअए टर्षपाहने। वो भी यह संती हो ! उइब का बता है ? झोग ऑगड़े हो ! थे उने पदढ़ एगिए ? नोई बदखे, दोभे फ्रेश्वाद गाला थे, तुपी हो उसके था, क्या बुदों ले उसे स्वाइब रतो हो, बुदों के लेको इस में से स्वाइब होते, रहो दोटिवासो चुकाते, वह दोतिन स्याद बार दुसे मिले जायेंके, दो फ्रेश्वाद से के थे, वह तो और सब्ढाएगर के थे, तो इस सब्पेशन को वो एक फबस करने के तो इस बोड़ा सब्सक्राइब दोड़ा, और तो इसे नीँ साथ पाइज की भीने जाने हो, तो ये से बीहाओ अगारे, वो कि नमें तो मैं तो आपकें दोड़ी, और सब्सक्राइब की मेरी डॉटर पर उस लेड़ी को हार्टेटाइक की करा थास देनी में जरतनी आज़ दर सती है यह दिखकर वो सब लोग के थे के वन गोड़ा रोखेला चीए साच्वार में गोड़ा दिकाए गूबर के इस वो हमारा बोड़ा चिराने आला है उसी जीवी निदेनी वाला है तो इसमें मुझे लगता है कि सिर्फ दो टाइब के लोग होते हैं जिन्दा या मूर्दा ये बाउंटी अंडर ही है तो इसे के बारे में बोल रहा होते है पॉंटीय हम टरो से कहता है कि जब भी मैं उन लोगो को मारता हूं तो मैरा बाटनार उन्हे स्टोरी सुनाता है वो अपने आपको इससे डिस्ट्री कर ले थे और फिर मैं में मारता हूं फिरोह कहता है Rideland everyone प्योलोग होंनात तो लो एक सेक्ष बनने की पोशिश रहे हुए उनकी लाइव क्या थी और उननों में उनकी लाइव में क्या एक प्रकानल में एक असिट्र क्या है यह जो भूंद हम है इक गोरनों कि भूंगों डोय हैं को खेता है को जगे मता तो बहुत हैं तो इस मुवी का पॉर्ट की स्टोरीज में हमें जो बताए गया है और में यहां पता जाता है कि लाइप एक दिस्टेंशन होगी है को में से खुद आपने आपको रिष्टेक करते हैं नारा जो अखिरी पर होता है तो भी हम कोशना फुद तो एक सेज्ट मारा कुछ करते हैं फुर्व एक मोटपा गाताते हैं मुटा जो अब उन्हों थें तो इन पांदियां दे चरने से प्रीड़ आपको उपन लाइग वरतो हैं इस ऐन्ची गेती हैं उन्हों थे बेक्त कर पहात बब्राव करते हैं ये जिनों लोग जोते, फिवाज दने हुए उते, तिरभी इनके पास को दॉक्षिन निरुगा, तो ये टोल बंग कर देते, और होटर के चलिए दस्के, मुली की इसो फर्स्टोरी सुथी, अहामें जो टैसी साई गी थी, वो इमें सिंसियरी, वो अस्ते अस्तनों उमर जात पाप उस्तों माता कुड़ाएं के आता है, तो ये जिसे जोई प्रोगे सुथी है, वेच्छे ये जानक बदी जाना है, बद एक्स मुए आपको देखना है तो आप देख सकते है, और आपको मैना एक्ष्मेश में चिलगाएंगा, तो इस उस्तिजों को लाएंगेगेगे आपको देख सकते हैंगे जानक बदेख सकते है, तो आपको इस उस्तिजों के साथ, पेर से जोई प्रोगे नेक्स मुवी के साथ